Hello everyone, welcome to channel this Bilal Singh मर्जी में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज के भी हम बात करेंगे वीसीआई के बारे में। वीसीआई में राउंड टू में कैसे choice filling करना है, किसको फ्रेश रजिस्ट्रेशन करना है, फ्रेश रजिस्ट्रेशन होगा या नहीं होगा, जो लोग नहीं कर पाए उनके लिए क्या है, Upgradation कैसे होगा, मतलब पेमेंट कैसे, बहुत सारे बच्चों का पेमेंट में इशू आया था, पेमेंट फेल वगैरह हो गया था। चॉइस, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिसको चॉइस मतलब फिल किया था लेकिन कॉलेज अलॉट ही नहीं हुआ। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिसको choice filling में मतलब गलत प्राइवेट कॉलेज वगैरह अलॉट हो गया। तो किस सारा जो बच्चे ने जो क्वेरी आया बच्चों की मतलब फीडबैक से कि ये ये परेशानी है, तो कंप्लीट इस वीडियो में जो भी क्वेरी आई है वो सारा हम कंप्लीट बात करने वाले इस वीडियो में, ताकि आपको आगे जो राउंड टू का भी जो रजिस्ट्रेशन choice filling वगैरह होगा उसमें किस तरह का कोई दिक्कत ना हो, और स्टे वैकेंसी राउंड में कैसे पार्टिसिपेट करना, कौन एलिजिबल है, सारा कंप्लीट बात करने वाले। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, और अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखो, सबसे पहले जो लोग को कॉलेज राउंड वन में अलॉट हो गया उन लोग को ग्यारह से सत्रह के बीच में पहुँचना था। अब यहाँ पे बात आ रहा है जो बच्चे पहुंच गए, मतलब तीन दिन अब यहाँ पे छुट्टी जा रहा था। मैं इससे पहले जो वीडियो बना के डाला था उसमें मैं बताया था कि जो लोग को भी कॉलेज अलॉट हुआ है तो अपने नोडल ऑफिसर से कॉल करके दो तीन चीज़ ज़रूर पूछ लो कि सर कॉलेज का फ़ीस कितना है और फ़ीस कैसे पेमेंट करना है और वहाँ पे bond वगैरह है या नहीं है, और सर किस दिन आना है, मतलब किसी दिन हॉलीडे वगैरह तो नहीं है, छुट्टी वगैरह तो नहीं है, ये इस तरीके का ये सारा चीज़ जो है आप पूछ करके चले जाओ। तो बहुत सारे बच्चे पूछे हैं, कुछ ऐसे भी बच्चे जो डायरेक्ट चले गए और चले गए और फिर पता चल रहा है कि कॉलेज जो है छुट्टी है, मतलब सैटरडे संडे ये आज चौदह पंद्रह सोलह तीन दिन लगातार बंद है। मतलब सैटरडे तो सेकेंड सैटरडे पड़ जाता है, संडे को तो ऑफिशियल हॉलीडे है, और मंडे को जो है ईद मिलादुन नबी है, तो इसलिए तीन दिन की लगातार छुट्टी है। तब सारे बच्चे को सत्रह तारीख का वेट करना है। जो बच्चे इससे पहले कर लिए तेरह तारीख तक उनका तो हो गया है, अब कुछ बच्चे अभी तक नहीं कर पाए तो अब उनका सभी का सत्रह तारीख को होगा। लेकिन जो बच्चे पहुंच गए हैं या फिर जो नहीं पहुंचे वो अभी भी कॉल करके तो अपने नोडल ऑफिसर का सबका नंबर दे रखा है विषय के वेबसाइट पे, जो नोडल ऑफिसर का लिस्ट दे रखा है उसमें सारे कॉलेज का नंबर है नोडल ऑफिसर का, तो नोडल ऑफिसर को कॉल कर सकते हो। वो अगर कॉल नहीं उठा रहा है तो उनका असिस्टेंट का भी नंबर दे रखा है, असिस्टेंट नोडल ऑफिसर का, तो उनको कॉल करके आप बात कर सकते हो, सारा चीज़ जो है पूछ सकते हो, ठीक है। अब यहाँ बात आ रहा है कि अपग्रेड का, तो अगर तुमको जो कॉलेज अलॉट हुआ वहाँ पे उसी में अगर तुम सेटिस्फाइड हो तो वहाँ पे एडमिशन ले लो, फिर बात ही ख़त्म है। अब जिन बच्चों को वो कॉलेज नहीं लेना है, तुम चाहते हो कि हमको अपग्रेड करना बहुत दूर पड़ रहा है या फिर जो भी इश्यू की वजह से तुम अपग्रेड करना चाहते हो, तो अपग्रेड करने का ये रूल है, ठीक है, कि अगर जैसे तुमको बॉम्बे का VETERINARY COLLEGE round वन में मिल गया, ठीक है, और अपग्रेड करा के तुम मान लो बी एच यू लेना चाहते हो, तो ऐसे में मतलब तुमको राउंड वन में वहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह सारा चीज़ करा लेना है और जो भी चीज़ें हैं वहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा प्रोसेस, Upgradation वहाँ पे डाल देगा। Upgradation में जो choice filling करोगे तो अब तुमको मतलब बॉम्बे VETERINARY COLLEGE round में मिला था ना, तो वो नहीं डालना है। बाकी अब जो कॉलेज चाहिए, दुबासु मथुरा चाहिए या बी एच यू चाहिए या फिर बेंगलोर का हेब्बल चाहिए या मद्रास VETERINARY COLLEGE चाहिए, जो भी कॉलेज चाहते हो कि मुझे इस पाँच दस में से या एक दो कॉलेज में से या जो भी कॉलेज है तो कि ये ये सब मिल जाएगा तो हम उसमें चले जाएंगे उसको छोड़ करके, तो वही कॉलेज को आपको डालना है बस, ठीक है। अगर उनसे मान लो अगर पाँच कॉलेज तुम डाला या दस कॉलेज डाला तो उनमें से अगर कोई कॉलेज अलॉट हो जाता है तो जो राउंड वन में कॉलेज अलॉट हुआ है वो ऑटोमेटिक सीट कैंसिल हो जाएगा, और राउंड टू में जो कॉलेज अलॉट हुआ वहाँ पे रिपोर्ट करना है, सारा चीज़ आपको वहाँ पे जाके सबमिट करना है। फिर अगर तुमको कॉलेज अपग्रेडेड जो कॉलेज डालते हो वो नहीं मिलता है तो राउंड वन में जो कॉलेज मिला वो ऑटोमेटिक वो तुम्हारा तुम्हारा रिटेन रहेगा, मतलब वो वो कॉलेज तुम्हारा रहेगा ही, तो घबराने वाली कोई बात नहीं है।
वो ऑटोमेटिक रिटेन
तो जो लोग भी अपग्रेड कराना चाहते हो बिल्कुल अपग्रेड कर सकते हो, ठीक है। और फिर अपग्रेड करने के लिए तुमको चॉइस फिल करना ज़रूरी है, एकदम चॉइस फिल करना ज़रूरी है। चॉइस फिल करने से पहले है ना, सारे लोग जो है सेव एंड कंटिन्यू करते हैं। सेव करने के बाद तुम लॉक का ऑप्शन आता है, तो लॉक करने से पहले जो भी चॉइस फिल किए हो उसको अच्छे से एक बार वेरीफाई कर लेना। धोखा से भी एक भी प्राइवेट कॉलेज वगैरह जो है या फिर जो कॉलेज तुम ऐसा कॉलेज नहीं डालना जहाँ पे तुम जा नहीं सकते हो, क्योंकि राउंड टू तुम्हारे पास अगर कॉलेज अलॉट हो गया तो वो तुम्हारे पास आखिरी मौका है, या तो काउंसलिंग से बाहर हो जाओगे या फिर कॉलेज नहीं मिलेगा, ठीक है। तो एकदम सोच समझ करके choice filling करना और धोखा से भी एक भी प्राइवेट कॉलेज नहीं अलॉट होना चाहिए, उसको अच्छे से चेक कर लेना आप, उसके बाद ही लॉक करना, ठीक है। तब ये राउंड, अब जो बच्चे रजिस्ट्रेशन ही नहीं किए थे राउंड वन में वो लोग फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन का डेट 18 से 19 बस एक हज़ार रुपये रजिस्ट्रेशन फीस लगेगा, सिक्योरिटी मनी वगैरह कुछ भी नहीं है।
रजिस्ट्रेशन करने के लिए दे रखा
इक्कीस तारीख को रिजल्ट आ जाएगा, फिर इक्कीस से चौबीस के बीच में आपको कॉलेज रिपोर्ट करना है। अब ये जो है जो सेकेंड राउंड में रजिस्ट्रेशन अट्ठारह से उन्नीस, सिर्फ दो दिन का टाइम दे रखा है, उसमें ऐसे लोग जो लोग अभी तक फ्रेश रजिस्ट्रेशन नहीं किए बस उनको ही फ्रेश रजिस्ट्रेशन करना है। जो लोग मतलब राउंड में रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाए थे वही लोग रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जो लोग राउंड वन में रजिस्ट्रेशन किए थे और कॉलेज नहीं मिला था उनको फ्रेश रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं है, वो अपना चॉइस को मॉडिफाई कर सकते हैं, ठीक है। अब उसको कुछ भी पे वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है, बस चॉइस को मॉडिफाई करेंगे और उसकी फिर जो है सीट अलॉटमेंट वगैरह होगा, ठीक है। और जो लोग राउंड वन में रजिस्ट्रेशन किए हैं या राउंड टू में रजिस्ट्रेशन किए हैं और जिसको कॉलेज नहीं मिल पाता है राउंड वन में भी नहीं राउंड टू में, वही लोग मॉप जो एक्स्ट्रा वैकेंसी राउंड होगा उसमें एलिजिबल है। यहाँ पे मॉपअप राउंड बिल्कुल नहीं होगा। तो एक्स्ट्रा वैकेंसी राउंड में जो राउंड वन में रजिस्ट्रेशन किए थे या जो राउंड टू में रजिस्ट्रेशन करेंगे वही लोग एक्स्ट्रा वैकेंसी राउंड में एलिजिबल होंगे। तो ऐसा सोच रहे हो कि हम डायरेक्ट एक्स्ट्रा वैकेंसी राउंड में पार्टिसिपेट करेंगे तो एक्स्ट्रा वैकेंसी राउंड में कोई फ्रेश रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। जो लोग अभी रजिस्ट्रेशन राउंड वन में कर चुके हैं और सीट नहीं मिला है या जो राउंड टू में रजिस्ट्रेशन करेंगे वही लोग सीट नहीं मिल पाएगा, वही लोग एक्स्ट्रा वैकेंसी राउंड के लिए एलिजिबल होंगे। फिर उनको जो है पचास हज़ार का सिक्योरिटी मनी जमा करना है, फिर वो जो है एक्स्ट्रा वैकेंसी राउंड के लिए मतलब पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो। और अगर S C S T category है तो पच्चीस हज़ार रुपया जमा करना है। अगर तुमको कॉलेज मिल जाता है एक्स्ट्रा वैकेंसी राउंड में, ठीक है, एक्स्ट्रा वैकेंसी राउंड में वही कॉलेज मिल डालना कि जो मान लो नागालैंड वगैरह है या जो भी कॉलेज है, आप वहाँ ले लोगे एडमिशन तो ही वो कॉलेज डालना, ठीक है। अगर कॉलेज अलॉट हो जाएगा और एडमिशन नहीं लोगे तो उस केस में आपका जो सिक्योरिटी मनी है पचास हज़ार जो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए है वो आपका डूब जाएगा। और अगर कॉलेज नहीं मिलता है या फिर कॉलेज नहीं मिलता है तो जो पैसा जिस अकाउंट से कटेगा उस अकाउंट में रिफंड हो जाएगा ऑटोमेटिकली। अगर कॉलेज मिलता है और एडमिशन ले लेते हो तो भी पैसा जो ऑटोमेटिकली रिफंड हो जाएगा उसी अकाउंट में। पैसा रिफंड होने का कोई टाइम फिक्स नहीं है, दो महीने में भी रिटर्न हो सकता है, एक महीने में भी रिटर्न हो सकता है, तीन महीना भी लग सकता है। जनरली काउंसलिंग ओवर होने के एक से दो महीने के अंदर में पैसा जो है रिटर्न हो जाता है उसी अकाउंट में जिस अकाउंट से पैसा।
अब यहाँ पे
बात आता है रजिस्ट्रेशन के टाइम पे बहुत सारे बच्चे जो पेमेंट में इश्यू आ रहा था, पेमेंट सबका फेल हो जा रहा था। तो देखो पेमेंट करने के लिए है ना वहाँ पे यूपीआई का ऑप्शन नहीं है, या तुम क्रेडिट कार्ड यूज़ कर सकते हो या डेबिट कार्ड यूज़ कर सकते हो। डेबिट कार्ड में वहाँ पे तीन ऑप्शन, मास्टर, वीज़ा, रुपे कार्ड का। तो आपके पास मास्टर कार्ड होना चाहिए, अगर मास्टर कार्ड है तो बहुत अच्छा है, रुपे कार्ड से भी कर सकते हो, लेकिन कई बार जो है टेम्प्रेरी सर्वर वगैरह डाउन आता है तो नहीं होता है, ठीक है। और तीसरा एक और बात, एस और एच ये दो बैंक अकाउंट नहीं है, तो एस बी एस बी I या फिर एच डी एफ सी का नेट बैंकिंग या क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड यूज़ करोगे तो पेमेंट नहीं होगा। बाकी जो भी बैंक दे रखा है उसका आप क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग के थ्रू पेमेंट कर सकते हो। नेट बैंकिंग के थ्रू आराम से हमेशा पेमेंट होगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं। अगर आपका नेट बैंकिंग एक्सेस है, नेट बैंकिंग फैसिलिटीज़ है तो बहुत अच्छा है, उससे आप पेमेंट कर सकते हो। एक हज़ार रुपये जो रजिस्ट्रेशन फ़ीस है। और जो लोग स्ट्रे वैकेंसी राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं उनको मैं ये सजेस्ट करूंगा कि अगर आप तुम स्ट्रे वैकेंसी राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो पचास हज़ार रुपये तुमको सिक्योरिटी मनी जमा करना पड़ेगा, और पचास हज़ार अपना है ना, अगर वो तुम्हारे अकाउंट से ही कटेगा तो उसका लिमिट सेट करवा लेना। अगर इंटरनेट बैंकिंग यूज़ कर सकते हो तो आसानी से पेमेंट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। अगर नहीं यूज़ करते हो, क्रेडिट कार्ड यूज़ करते हो अच्छी बात है, नहीं तो डेबिट कार्ड से भी कर सकते हो, लेकिन डेबिट कार्ड का लिमिट देख लेना कि वो तुम्हारे डेबिट अकाउंट से, डेबिट कार्ड से जो है पचास हज़ार का ट्रांजैक्शन हो जाएगा या नहीं वन टाइम में, क्योंकि वन टाइम में पेमेंट करना है। तो जो लोग भी एक्स्ट्रा वैकेंसी राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो बिल्कुल वो अपना पहले से इसको प्रिपेयर कर लो कि कैसे करवाना है, और वो पैसा उसी अकाउंट से कटवाना जिस अकाउंट में वापस रिफंड आए तो तुम्हें मिल जाए। तो ऐसे कहीं साइबर कैफ़े वगैरह में जाके करवा लिया, फिर पता चला पैसा आया लेकिन साइबर कैफ़े लेके चला गया। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना और उसी हिसाब से जो है बात करते हैं कट ऑफ के बारे में।
अब अब पेमेंट करवाना।
तो देखो कट ऑफ जो है इसका राउंड वन में हाई गया है, इसमें कोई डाउट नहीं है। राउंड टू में भी हाई रहने वाला है, क्योंकि काउंसलिंग बहुत मतलब एकदम घिचपुच हो गया है, मतलब सारा काउंसलिंग एक साथ चल रहा है। बहुत सारे बच्चे अभी जो है ayush में ही पार्टिसिपेट किए थे, अब वो कंफ्यूज है कि मतलब हमको VETERINARY में सीट मिल गया, ayush में ही हमको मिल जाएगा, तो हम क्या करें, ayush का BAMS लूँ या फिर VETERINARY लूँ। तो सबका अपना अपना चॉइस है। तुम अपना दिमाग लगाओगे कि इतना इतना cutoff गया है, इसमें ये गया वो गया है, तुम्हारा सब फ्लॉप हो जाएगा। बिल्कुल अपना दिमाग लगाना बंद कर दो, मैं जो बोलता हूँ उसको ध्यान से सुनो, ठीक है। क्योंकि मैं पिछले कई सालों से देख रहा हूँ बच्चे जो जो भी अपना दिमाग लगाते हैं ना वो होशियार बन के रह जाते हैं। तो ज़्यादा होशियार नहीं बनो, तुम्हारे लिए यही भलाई रहेगी, ठीक है। अगर तुम्हारा कम भी नंबर है नीट में स्कोर, कम भी नीट में स्कोर है, तो बिल्कुल रजिस्ट्रेशन करो, काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करो, ठीक है। जो भी जिसको लेना है, BAMS लेना है उधर करो, अगर VETERINARY लेना है इधर करो, ठीक है। मिलना नहीं मिलना वो वो छोड़ दो तुम, आप लास्ट राउंड तक तुमको ट्राई करना है। तीस सितंबर तक इसकी काउंसलिंग कंप्लीट हो जाएगी, तो बिल्कुल आप पार्टिसिपेट कर सकते हो, ठीक है। और राउंड टू में इसकी cutoff जो है अभी जो राउंड वन में जितनी cutoff गई है उससे दस से पंद्रह नंबर कम cutoff जा सकती है, क्योंकि कोई मतलब किसका मतलब क्या प्रॉब्लम है, किसका क्या थिंकिंग है, कौन क्या सोच के ले रहा है एडमिशन। प्राइवेट कॉलेज भी है, प्राइवेट MBBS है, गवर्नमेंट MBBS है, मतलब बी BDS है, BAMS वगैरह है, तो कौन किधर जाएगा नहीं जाएगा, तो सारा होच पोच हो रखा है, ठीक है। तो सीटें खाली भी होंगी, अपग्रेड भी होगा, हर चीज़ होगा। तो सबको ध्यान में रखते हुए ऐसा नहीं है कि मतलब राउंड वन में cutoff हाई गया है तो राउंड टू में भी बहुत हाई जाएगा। राउंड टू में दस से पंद्रह नंबर का कम cutoff जा सकता है। और जो स्ट्रे वैकेंसी राउंड होगा ना वो फुल एंड फाइनल है। तो बहुत सारे बच्चे जो है अभी बॉर्डर पे हैं, जिससे इससे पहले मैं वीडियो में बात ही किया था, तो बी एच यू का भी जो 85% का counselling VETERINARY का स्टार्ट नहीं हुआ, आई वी आर आई का 85% का counselling स्टार्ट नहीं हुआ। तो बहुत सारे बच्चे, सारे बच्चे इसमें मतलब घुसे हुए हैं। ayush का भी counselling चल ही रहा है, तो उसमें भी बहुत सारे बच्चे जिसको टॉप का एन आई है जयपुर वगैरह है, या फिर इतरा जामनगर है, अच्छे अच्छे कॉलेज है ayush का, मतलब BAMS वगैरह का, तो उधर भी बच्चे जाना चाहते हैं। तो इन सबको ध्यान में रखते हुए stray vacancy full and final है और पचास हज़ार रुपये लगेगा, समझ रहे हो। तो स्ट्रे वैकेंसी राउंड में कितना कम cutoff जाएगा ये प्रेडिक्ट करना एकदम मुश्किल है। उसमें 10 नंबर भी कम cutoff जा सकता है, 20 नंबर भी कम जा सकता है, 50 नंबर भी कम cutoff जा सकता है। तो जिन लोगों को भी राउंड वन में कॉलेज नहीं मिल पा रहा है या राउंड टू में नहीं मिल पा रहा है, तो मैं बिल्कुल बोलूँगा कि रजिस्ट्रेशन कर लो, या राउंड टू में किए हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं किए हो तो राउंड टू में कर लो और स्ट्रे वैकेंसी राउंड में पार्टिसिपेट करो अगर government VETERINARY college लेना चाहते हो तो, ठीक है। राउंड टू में बिल्कुल पार्टिसिपेट करो। तुम अगर लड़का हो, तुम चाहते हो, तुम लड़का हो तो तुम नागालैंड भी फिल कर देना, मिजोरम भी फिल कर देना। गवर्नमेंट कॉलेज है, यही प्लस पॉइंट है, यही बहुत बड़ी बात है, कोई दिक्कत नहीं, आराम से डिग्री मिलेगा, वही सेम वैल्यू है, ठीक है। लड़की है तो समझ सकते हैं उसका थोड़ा ट्रैवलिंग का इश्यू आ जाता है कि गर्ल्स इतनी दूर कैसे ट्रैवल करेगी, तो वो लोग उस वही कॉलेज डालना जहाँ पे तुम जा सकते हो, गर्ल्स हो तो, ठीक है। और स्ट्रे वैकेंसी राउंड में डालना, स्ट्रे वैकेंसी राउंड में कितना कम cutoff जाएगा ये बताना एकदम मुश्किल है, ठीक है। मैं ओवरऑल बता देता हूँ, अगर जनरल कैटेगरी हो तो साढ़े पाँच सौ प्लस स्कोर है आपका, और जनरल हो या ई डब्ल्यू एस हो या ओ बी सी हो, और पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ प्लस है तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट तुम counselling में पार्टिसिपेट करो। स्ट्रे वैकेंसी राउंड में तुमको कॉलेज मिलने का पूरा चांस है, मिल सकता है। अगर S C S T category हो और S C S T category हो ना, तुम्हारा ढाई लाख तीन लाख भी ऑल इंडिया रैंक है, तो स्ट्रे वैकेंसी राउंड, राउंड में जो है कॉलेज मिलने का तुमको चांस बनता है, ठीक है। तो स्ट्रे वैकेंसी राउंड में कुछ फिक्स नहीं है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी एकदम फुल एंड फाइनल, पचास हज़ार का नाम सुनते ही बहुत सारे बच्चे साइड हो जाते हैं, तो फुल एंड फाइनल है वो, तो जिसको कॉलेज लेना होगा वही लोग पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। और VETERINARY का नाम सुनते हुए बहुत सारे रीज़न और भी क्रिएट हो जाता है, बहुत सारे पेरेंट्स जो है खुश नहीं होते कि नहीं नहीं हमको तो MBBS ही करवाना है, तो इतना पैसा लग रहा है, तो ये है तो वो है, तो ये सब तरह का बहुत नुक्कड़ नाकड़ होता है। तो ये मत सोचो कि हमारा तो कम नंबर है तो हमको मिलेगा या नहीं मिलेगा, अपना दिमाग लगाना बंद कर दो। तुम्हारे पास जो हाथ में है, तुम्हारे हाथ में यह है कि counselling में पार्टिसिपेट करना, तो बस counselling में पार्टिसिपेट करो और स्ट्रे वैकेंसी राउंड में पार्टिसिपेट करो। किस्मत अच्छा रहेगा तो कॉलेज मिलेगा, ठीक है, कॉलेज मिलेगा तो तुम एडमिशन ले लेना, उस केस में तुम्हारा पचास हज़ार जो है डूबेगा नहीं। अगर कॉलेज नहीं मिलेगा तो भी तुम्हारा पैसा जो पचास हज़ार तुम लगाए हो वो रिफंड ही तुम्हारे अकाउंट में आ जाएगा, नहीं डूबेगा। और कॉलेज मिल गया तो बहुत खुशी की बात, से ज़्यादा खुशी की बात क्या ही होगी, फिर मुझे मिठाई पार्सल कर देना, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो। और हाँ, जो लोग भी paid counselling कराना चाहते हो, paid membership लेना चाहते हो, paid membership में तुमको प्रीफ्रेंस लिस्ट मिल जाता है, कंप्लीट प्रीफ्रेंस लिस्ट मिल जाएगी। और paid counselling कराना चाहते हो उसकी छः हज़ार कंप्लीट counselling की फीस है। तो नीचे दोनों का डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, वहाँ पे जाके आप एनरोल हो सकते हो या फिर हमारा जो व्हाट्सअप नंबर दे रखा है उस पर आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, धन्यवाद।